अचार हमारी किचन में ना हो तो इंडियन किचन अधूरा सा लगता है। ये हमारे खाने के स्वाद को दुगना कर देता है। Hello friends, welcome back to my channel vanita's kitchen. आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ लहसुन के अचार की रेसिपी। लहसुन का अचार टेस्ट के तौर पर तो खाया जाता है और इसे दवाई के रूप में भी खाया जाता है। आज मैं आपको लहसुन के अचार बनाने का एक ऐसा तरीका बताऊंगी जो खाने के टेस्ट को तो बढ़ाएगा ही और साथ ही डाइजेशन को स्ट्रॉन्ग करेगा, पेट की बीमारियां और जॉइंट पेन की बीमारियों को भी दूर करता है। इस अचार को हम बहुत ही आसान तरीके से बनाएंगे, जिसे आप आज बनाएंगे और अगले दिन तक खाना स्टार्ट कर सकते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें, जिससे मेरी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको पहले मिल जाएगी। इससे पहले मैंने आम के अचार बनाने की रेसिपी अपलोड की है, जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी। तो चलिए देर न करते हुए देखते हैं कि लहसुन का अचार कैसे बनाया जाता है। लहसुन का अचार बनाने के लिए सबसे पहले हमने यहाँ पर लहसुन लिया है। ये लहसुन मैंने एक किलो लिया है। हमें लहसुन को छीलना है। सबसे कठिन काम लहसुन को छीलना होता है। अचार तो सभी बना लेते हैं, मगर लहसुन को छीलना थोड़ा मुश्किल लगता है। यहाँ पर मैं लहसुन को छीलने के कुछ तरीके बताऊंगी, जो आपको बेस्ट लगे आप उसको चूज़ कर सकते हैं। सबसे पहले हम लहसुन में से जो ख़राब लहसुन है उसे निकाल देंगे और सारी कलियों को अलग-अलग कर देंगे। थोड़ा सा तेल लेंगे और लहसुन की कलियों पर थोड़ा सा तेल लगाएंगे। तेल की थोड़ी सी कोटिंग कर देनी है। आप कोई सा भी तेल यूज़ कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर सरसों का तेल यूज़ किया है। और इसे हाथों से धीरे-धीरे मसल लेंगे। ऐसा करने से छिलके थोड़े सॉफ्ट हो जाते हैं। लहसुन छीलने के लिए हम यहाँ पर दो बाउल लेंगे। हमें एक छोटा और एक बड़ा बाउल लेना है, ताकि हम जब इसे शेक करें तो वो आराम से हो जाए। अब एक बाउल में थोड़ा सा लहसुन डालेंगे। अब इसके ऊपर एक और बाउल रखेंगे और इसे इस तरीके से शेक करेंगे, बिल्कुल ऐसे ही जैसे मैं कर रही हूँ। बस ध्यान रहे, बाउल में जब लहसुन डालते हैं तो लहसुन की कलियाँ एक जैसी होनी चाहिए, छोटे साइज़ की होनी चाहिए, बड़े लहसुन की कलियाँ नहीं छिल पाएंगी ऐसे। इसे हमें पाँच से छः मिनट तक ऐसे ही हिलाना है। हमें इसे शेक करते हुए पाँच मिनट हो चुके हैं। आप देख सकते हैं लहसुन में से छिलका अलग होने लगा है। ये देखिए, छिलकों में से लहसुन अलग कर लेंगे। आप देख सकते हैं कितनी आसानी से हमने लहसुन को छील लिया है। जो लहसुन की कलियां रह जाती हैं उसे इस तरीके से छील के निकाल लेंगे। वो भी बहुत सॉफ्ट हो जाती है और बहुत आसानी से छिल जाता है लहसुन। लहसुन को छीलने का दूसरा तरीका बताती हूँ। इसके लिए लहसुन की कलियों पर थोड़ा सा तेल लगाएंगे।
और फिर इसे हाथों से मसल लेंगे और इसे किसी कॉटन के कपड़े से ढककर दो घंटे के लिए धूप में रख दें और फिर कपड़े में डालकर मसल लें। मगर मैं यहाँ पर माइक्रोवेव करूँगी। इसे एक मिनट के लिए माइक्रोवेव कर लेते हैं। मैंने इसे एक मिनट के लिए माइक्रोवेव कर लिया है। ऐसा करने से इसका छिलका थोड़ा सॉफ्ट हो जाता है। अब हम यहाँ पर कॉटन की टॉवल या फिर कोई कॉटन का कपड़ा लेंगे। कपड़े में माइक्रोवेव किया हुआ लहसुन डालेंगे। इस मेथड से सिर्फ दो मिनट में लहसुन छिलके तैयार हो जाता है। कपड़े को इस तरीके से इकट्ठा करेंगे और इसे इस तरीके से हथेली से मसलेंगे। इसे सिर्फ एक से डेढ़ मिनट तक ही मसलना है। जिस तरीके से मैं कर रही हूँ बिल्कुल इसी तरह से मसलना है। तो चलिए चेक कर लेते हैं। ये देखिए लहसुन छिल चुका है। लहसुन में से छिलका अलग हो गया है। अब हम छिलकों में से लहसुन की कलियों को अलग कर लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, है ना बेस्ट तरीका लहसुन छीलने का। तो चलिए लहसुन छीलने का एक और तरीका बताती हूँ, यानी तीसरा तरीका। यहाँ पर मैंने लहसुन लिया है। लहसुन की कलियों को छीलने के लिए यहाँ पर हम गर्म पानी लेंगे। हमें गर्म पानी इतना लेना है जितना कि हम हाथ से टच करें तो इसको सहन कर सकें। अब इसके अंदर लहसुन की कलियों को डाल देंगे। हमें यहाँ पर इतना पानी लेना है कि लहसुन की कलियाँ अच्छी तरह से डूब जाएं। अब इसे ढककर 10 मिनट के लिए साइड में रख देंगे। 10 मिनट हो चुके हैं, तो चलिए इसे चेक कर लेते हैं। ऐसा करने से लहसुन के छिलके सॉफ्ट हो जाते हैं और आसानी से निकल जाते हैं। और फिर इसे हाथों से हल्का हल्का मसल लेंगे। थोड़ी देर मसलने के बाद छिलके और लहसुन की कलियां अलग-अलग हो गई हैं। अब हम इसमें से लहसुन की कलियां निकाल लेंगे। ये तरीका भी बहुत आसान है लहसुन को छीलने का। प्लीज़ आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना कि आपको लहसुन छीलने का कौन सा तरीका सबसे बेस्ट लगा। ये देखिए बाउल में से हमने लहसुन की कलियां अलग कर ली है। लहसुन छीलने के बाद हाथों में स्मेल हो जाती है जो कि हमें बहुत परेशान करती रहती है। इसके लिए मैं आपको एक टिप बताती हूँ। लहसुन की बदबू को दूर करने के लिए हम यहाँ पर बेकिंग सोडा लेंगे। बेकिंग सोडे को हाथ पे इस तरीके से मसल लेंगे। फिर उसके बाद साफ पानी से हाथों को धो लेंगे। ऐसा करने से हाथों में से लहसुन की जो दुर्गंध आती है वो निकल जाती है।
ये देखिए, हमने लहसुन को छील लिया है। तो चलिए अचार बनाना स्टार्ट करते हैं। एक पैन लेंगे, उसमें दो बड़े चम्मच राई डालेंगे। हमने अभी यहाँ पर गैस को ऑन नहीं किया है। डेढ़ बड़े चम्मच सौंफ डालेंगे। एक बड़ा चम्मच मेथी दाना। गैस ऑन करेंगे और इसे मीडियम फ्लेम पर भूनेंगे। हमें इसे ज़्यादा रोस्ट नहीं करना है, हमें सिर्फ इसे हल्का सा गर्म करना है। हमें सिर्फ इतना गर्म करना है कि इसे हाथ से टच कर सकें। मसाला रोस्ट हो गया है, बस इसी स्टेज पर गैस का फ्लेम बंद कर देंगे। अब इसे ठंडा होने के लिए साइड में रख देंगे। मसाला ठंडा हो गया है। अब एक ग्राइंडिंग जार लेंगे और इसे इसमें डाल देंगे। इसमें एक छोटी चम्मच कलौंजी यानी मंगरेल डालेंगे, एक छोटी चम्मच अजवाइन डालेंगे और इसका दरदरा पाउडर तैयार कर लेंगे। इसे हमें बारीक नहीं पीसना है। अचार का मसाला थोड़ा सा दरदरा ही होता है। ये देखिए, अचार का मसाला ग्राइंड हो गया है। मैं आपको दिखाती हूँ इसका टेक्सचर। अब इसे साइड में रखेंगे और चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ। गैस ऑन करेंगे, उसके ऊपर एक कढ़ाई रखेंगे और इसमें दो कप तेल डालेंगे। दो कप यानी 500 ग्राम तेल है। अब तेल को हाई फ्लेम पर गरम करेंगे। हमें यहाँ पर तेल को जब तक गरम करना है जब तक कि इसमें धुआं ना उठने लगे। ये देखिए, तेल गरम हो गया है, इसमें धुआं उठने लगा है। बस इसी स्टेज पर गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और इसे थोड़ा ठंडा होने देंगे। हमने इसे 10 मिनट तक ठंडा किया है। ये थोड़ा ठंडा हो चुका है। इसमें एक छोटी चम्मच हींग डालेंगे और हमने जो लहसुन को छील के रखा था उसे भी डाल देंगे। अब हम यहाँ पर गैस ऑन करेंगे और इसे हाई फ्लेम पर पकाएंगे। लहसुन को हमें पाँच से सात मिनट तक पकाना है और इसे लगातार चलाते जाएंगे। लहसुन को पकाते हुए मुझे सात मिनट हो गए हैं। बस इसी स्टेज पर गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और अब इसे ठंडा करेंगे। अब हम बड़ा बर्तन लेंगे और लहसुन को इसमें डाल देंगे ताकि ये जल्दी ठंडा हो जाए। अब इसे थोड़ा सा ठंडा कर लेंगे। जब ये थोड़ा सा ठंडा हो जाए तब हम इसमें मसाले डालेंगे। ये देखिए, थोड़ा ठंडा हो गया है। हमने जो मसाले पीस के रखे थे उसे डाल देंगे। तेल को पूरी तरीके से ठंडा नहीं करना है। जब हम इसमें मसाले डालते हैं तो ये तेल में पकना भी चाहिए। थोड़ा सा तेल ठंडा हो। अब इसमें एक बड़ा चम्मच लाल मिर्च पाउडर डालेंगे और एक बड़ा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। ये तीखी नहीं होती है, मगर इससे कलर बहुत बढ़िया आता है अचार का। इसमें स्वाद अनुसार नमक डालेंगे और एक छोटी चम्मच काला नमक डालेंगे।
एक छोटी चम्मच काली मिर्च पाउडर डालेंगे। एक छोटी चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे। अब इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे। अब इसमें दो से तीन बड़े चम्मच नींबू का रस डालेंगे। आप चाहे तो विनेगर डाल सकते हैं। नींबू और विनेगर प्रिजर्वेटिव का काम करता है। इसे डालने से अचार लंबे समय तक टिका रहता है, ख़राब नहीं होता जल्दी से। अचार को भरने के लिए प्लास्टिक या कांच की बोतल लेंगे। अचार को भरने के लिए डाबर हनी की जो बॉटल्स आती हैं, उन्हें ही रीयूज़ करती हूँ। ये कांच की बॉटल होती हैं और कांच की बॉटल्स में अचार रखना सबसे बेस्ट ऑप्शन होता है। मैं शहद की, जैम की जो भी कांच की बॉटल्स आती हैं घर में, उन्हें फेंकती नहीं हूँ, उनको इस तरीके से रीयूज़ कर लेती हूँ। मैंने इसे गर्म पानी से धोकर धूप में अच्छी तरह से सुखा लिया है और फिर कॉटन के कपड़े से अंदर से पोंछ लिया है। अब हम इसमें अचार को भर लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, हमारा लहसुन का अचार बनकर तैयार है। आई होप आपको मेरी रेसिपी ज़रूर पसंद आई होगी। अगर आपको ये पसंद आई है तो अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ भी ज़रूर शेयर कीजिए। वीडियो को एंड तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। ऐसे ही नई नई और इंटरेस्टिंग रेसिपी देखने के लिए आप हमारे साथ जुड़े रहें। आज के लिए बस इतना ही। तब तक खुश रहिए, हेल्दी रहिए।